जुले सलाम। सबसे पहले तो आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आप हमारे इनवाइट करने पे आप लोग आए। हमारा ये है कि आप जो कारगिल Taxi Union ने जो हम पे एलिगेशन लगाए, उसका हम रिप्लाई देना चाहते हैं। एनएचपीसी ने जो हायरिंग की थी Taxi Union Leh को, हमें ये नहीं पता था कि कारगिल यूनियन को भी उन्होंने हायरिंग की थी, क्योंकि जैसे हमें इंफॉर्मेशन मिली थी कि एमपीज़ आने वाले हैं, हमारी गाड़ी चाहिए, रिक्वायरमेंट है 20 गाड़ियों की, तो इसलिए हमने तुरंत ही उनको 20 गाड़ियों का प्रबंध किया था। और साथ ही साथ हमारे लेह में ऐसा टूरिस्ट का सीज़न था, थोड़ा सा गाड़ी शॉर्टेज हुआ, तो उनका डिमांड ये था कि इनोवा क्रिस्टा चाहिए था छः, तो उस टाइम पे हमारे पास ये इनोवा क्रिस्टा का थोड़ा शॉर्टेज था, इसलिए हमने सोचा कि हमारे पास नहीं है तो दूसरे यूनियन से ले लेते। तो इसी में हमने जैसे हमारे पास कारगिल यूनियन के लिए जो गाड़ी बमगढ़ में रखते हैं हमारे Taxi Union, वहाँ पर गए थे। वहाँ पर अवेलेबल थे जो लेह में है, कारगिल के एक ही गाड़ी थे जो टैक्सी इनोवा क्रिस्टा थे। तो हमने उनको बोला कि आप हमारे टूर है एक, हमारे वीआईपीज़ आने वाले, एमपी आने वाले हैं। तो उन्होंने ठीक है, मैं आ जाऊंगा बोला। बाकी सारे जो कारगिल के पास गाड़ी नहीं थे, तो हमने हिमाचल की गाड़ी को हायर की थी। बाद में जैसे कोविड के जो टेस्ट कराना कंपलसरी था, तो कोविड टेस्ट भी उन्होंने की थी। उसके बाद ऐसा मुझे एक कॉल आया था कि ड्राइवर का जो कारगिल के हमने हायर की थी, तो उन्होंने कहा कि मुझे तो Taxi Union कारगिल का प्रेसिडेंट का फ़ोन आया, तो मैं आपके इसको टूर नहीं कर सकते। मैंने रीज़न पूछा, क्यों नहीं कर सकते? तो उन्होंने कहा कि हमारे गाड़ी यहाँ पर खड़े हुए, तो हमारे गाड़ी को चलने नहीं देंगे, तो अकेला मैं कैसे चल सकता हूँ बोल के हमारे प्रेसिडेंट ने मुझे ये कहा। तो मैंने ये कहा कि आप अगर चलना नहीं चाहते हो तो हमारा कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, बट प्लीज़ आप कंफर्म कर लीजिए, एनएचपीसी जो हमारे वहाँ पर बैठे हुए उनको बोल दीजिए हमें कि हम जो आपकी गाड़ी वहाँ पर टूर नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए तो उन्होंने ये कहा कि उसके बाद हमने तुरंत ही हम दूसरा गाड़ी जो कारगिल के जो थे उसके लिए हमने दूसरा गाड़ी हमने दे दी है। तो उसके बाद अभी एलिगेशन में ये भी आ रहा है कि कारगिल की गाड़ी को नहीं चलने दे रहा है, एचपी की गाड़ी को चलने दे रहा है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे हमारे पास शॉर्टेज, गाड़ियों की शॉर्टेज जब भी होते हैं, तो पहले हमारे प्रेफरेंस ये रहता है कि कारगिल के जितने भी गाड़ी हो उसको हायर करें, उसके बाद हमारे हिमाचल की गाड़ियों को। तो उसके बाद ऐसा नहीं है कि हमारे कारगिल के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी है, हमारा अच्छा रिलेशन है जो कारगिल के लोगों से भी, कारगिल की Taxi Union से भी। तो और ये है कि हमारे जैसे कारगिल ने, कारगिल के जो Taxi Union है वो ये बात कर रहे हैं कि यूटी बनने के बाद इन रूट जो पेंगोंग नुब्रा है वहाँ पर जाने नहीं दे रहा है। तो ऐसा कोई बात ये अभी से नहीं आ रहा है। ये जब से टूरिज्म सेक्टर जैसे खुला, जैसे लोग चालीस पचास साल पहले से ये सिस्टम चले आ रहे, हमारे गाड़ी जो है वो इन रूट कारगिल में नहीं जा सकते, उनके गाड़ी जो है हमारे इन रूट में नहीं जा सकते। ये पहले से अंडरस्टैंडिंग बना हुआ है, वो अब भी बना हुआ है, वो आगे भी ऐसे ही रहेगा। तो और ये है कि उन्होंने ऐसा कुछ हमें बोला कि जैसे हमारे लेह यूनियन एक गुंडागर्दी करते हैं, इलीगल चेक पोस्ट करते हैं, ऐसा कुछ हमारा गुंडागर्दी नहीं है। ऐसा चेक पोस्ट आपके कारगिल में भी बहुत सारे हैं। आपको पता होगा कि कारगिल में हमारे कुछ इन रूट वहाँ पर जाने नहीं देते, चेक पोस्ट करते हैं। आपको गुंडागर्दी, अगर आप बोल रहे हो, गुंडागर्दी किसको कहते हैं? गुंडागर्दी वो है जो जब आप लोगों ने एन एच वन को, जैसे हाईवे को बंद करके हमें, हमारी गाड़ियों को जाने नहीं देते थे। हमारे सीएनआर जब जाते थे हमारी गाड़ियों को रोकते थे, सीएनआर से यहाँ आते थे हमारी गाड़ियों को रोकते थे। तो उसके बाद जब जो एन एच वन में हमारी गाड़ी जो नया नया जो इनोवा क्रिस्टा आए थे, तब उन्होंने हमारे अठारह गाड़ियों को तोड़ दिया था। वो गुंडागर्दी है। हमारे हमारे कोई भी हमने कोई भी कारगिल के किसी भी गाड़ियों को तोड़ा नहीं है। हमने किसी भी कारगिल के गाड़ियों को हाईवे पे नहीं रोका है। ऐसा हमारा कोई सिस्टम नहीं है जो हाईवे पे उनको रोके। हम तो वेलकम करते हैं आपको, हाईवे पे कहीं भी जाओ, हम कुछ नहीं कहेंगे। बट आपका तो गुंडागर्दी इतना तक है कि आप लोग हाईवे तक बंद करते थे। तो ऐसा हमारा कुछ अभी तक नहीं हुआ है कि हाईवे को रोके। आगे भी हम हाईवे को नहीं रोकेंगे। जैसे इन रूट पहले से चलता आ रहा था वो तो हम अभी अभी है और आगे भी वैसा ही रहेगा। तो आप, मैं एक आपको बताता हूँ, जैसे उनका, मैं जब कॉलेज में पढ़ता था, जब यहाँ से डाउन में जाता था, तब उन्होंने क्या, उनका ये गुंडागर्दी इतना तक है कि उन्होंने रात को जैसे गाड़ी हमारा सीएनआर और जम्मू तक होते थे, वो आप वहाँ पर हाईवे पे रोकेंगे, ट्रंकशिप करते थे, जैसे पब्लिक को सफ़र करते थे कि ये ले गाड़ी यहाँ से नहीं जाएगा, वो गाड़ी को बदल के वो अपने कारगिल वाले को ज़ोर ज़बरदस्ती से उठा उठा के उसमें बिठाते थे। तो ये वाला सब गुंडागर्दी उनका है। ऐसा हमारा कुछ लेह वाले Taxi Union ने आज तक किया भी नहीं, आगे भी ऐसा नहीं होगा, हम आश्वासन देते हैं। तो और हमारे जो कारगिल वाले के साथ भी कोई ज़्यादती नहीं है, कारगिल टैक्सी के साथ भी कुछ उतना ज़्यादती नहीं है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि कारगिल के बहुत सारे लोग यहाँ पर बिजनेस करते हैं, बहुत सारे लोग एक आवाज़ यहाँ पर गाड़ी चलाते हैं, ड्राइवर है, ओनर है, वो हमने कभी तक रोका नहीं। आप पेंगोंग जाओ, नुब्रा जाओ या कहीं भी जाओ, हम उनको कभी भी तंग नहीं करते। ये सारा हमने खोल रखा है। हमारे जैसे अगर आपको देखा जाए तो हमारे कोई लेह वाले तो वहाँ पर बिजनेस करना बहुत मुश्किल है, बट ऐसा कुछ नहीं है कि कारगिल वाले यहाँ से आराम से बिजनेस कर लेते, कुछ भी करो तो हम रोक टोक नहीं करते। तो <coughs> ऐसा कुछ नहीं है कि हमारा कारगिल के लोगों के साथ, कारगिल की यूनियन के साथ कोई इश्यूज है हमारा। हाँ, बस तो थोड़ा बहुत ऐसा होता है जो हमारे तो अपने में सुलझ जाते हैं। बट कुछ लोगों का इंटेंशन ये है कि हमारे जो Taxi Union Leh और कारगिल को आपस में भिड़वाना चाहते हैं, और लेह कारगिल बोल के हमें भिड़वाना चाहते हैं, और लेह कारगिल बोल के जो पब्लिक है उनको यहाँ पर अभी जैसे माहौल शांति है, उनको तहस नहस करने के लिए तुला हुआ है। ये हम नहीं चाहते कि ऐसा कुछ हो। हम तो ये चाहते हैं कि हमें शांति हो, अमन हो, यहाँ पर जैसे बिजनेस चलता है वैसे ही हमें चले। हमारा कुछ ऐसा, जो ऐसा कुछ इंटेंशन लेके ऐसा चलते हैं तो हम रिक्वेस्ट करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस कर्मियों को कि इनको आप लोग फाइन करके आप लोग प्लीज़ देख लीजिए, नहीं तो कोई ऐसा कुछ भी है जो यहाँ पर इंटेंशन लेके कि लेह वर्सेस कारगिल को झगड़ना चाहते, ये शांति जो अभी तक हुआ है उनको ख़राब करना चाहते हैं। तो जैसे आप लोगों को सभी को पता होगा कि 2 साल से जैसे पेंडेमिक जब से शुरू हुआ है, हमारे टूरिस्ट इंडस्ट्री में बहुत प्रॉब्लम आ रहा है। जैसे हमारे टैक्सी वाले बहुत सारे को लोन का प्रॉब्लम है, ओनर को बहुत सारे जैसे लोन चुकाना है, कोई कस्टमर नहीं आ रहे थे। तो अभी जैसे ही हमारा टूरिज्म सेक्टर खुला, जैसे अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ, एक हफ्ता, 2 हफ्ता हुआ बस, तभी तब आप ऐसा करके हमारे जो हमारे टूरिस्ट इंडस्ट्री को तबाह करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा भी नहीं है उनका ये कहना है कि ये जम्मू कश्मीर के बाइफर्केशन के बाद जो यूटी बना है, उसके बाद हमें तंग हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे अभी हम यूटी में है ऐसा बोल रहे हैं, पहले भी हम जम्मू कश्मीर के ही पार्ट थे। हमारे जो लेह और डिस्ट्रिक्ट कारगिल जो भी है जम्मू कश्मीर के पार्ट थे, तब हमारे J&K परमिट होता था, नेशनल परमिट होता था, तब भी आप नुब्रा पेंगोंग नहीं जाते थे। हमारे पास नेशनल परमिट होता था, तब भी हम इन रूट कारगिल में नहीं जाते थे। तो ऐसा ही अगर चलेंगे तो आ, मुझे लगता है कि अमन और शांति और सबको फ़ायदा होगा। अगर आप इसमें इंटरवेंशन करना चाहोगे, आप इसको सिस्टम को ख़राब करना चाहोगे, तो इसमें सभी का नुकसान होगा। मैं आप लोगों के माध्यम से ये अपील करना चाहता हूँ कि Ladakh जो है बहुत पीसफुल एरिया है, इसको शांति बनाए रखे और इन्वायरमेंटली बहुत फ्रेजाइल है। हमारे जो गाड़ी है बहुत बढ़ रहा है, हमारे इन्वायरमेंट को बहुत नुकसान हो रहा है। इसीलिए हमारे अभी आरटीओ के रूल के मुताबिक परमिट का लिमिट किया हुआ है कि आप ऐसे पहले ओपन होता था कितने भी गाड़ी हो, अभी ये लिमिट हुआ है कि इसी इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुँचे। पार्किंग का यहाँ पर स्पेस कम है, यहाँ पर रोड का ट्रैफिक जाम होता है, इसीलिए सब कुछ देख के हमारे ये सबको देख के ये परमिट का लिमिट रखा हुआ है। आप ऐसे अलाउ कर देंगे बाहर के जैसे स्टेट के लोग और ये कारगिल के जो जितने भी गाड़ी आप यहाँ पर चलोगे तो मुझे नहीं लगता कि ये ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी है, इसके लिए बहुत डेवलपमेंट करना पड़ेगा। तो सब कुछ।
सर, आपने बोला कि माहौल जो है वो बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको नहीं लगता है कि दोनों यूनियन इकट्ठे बैठ के, टेबल पर बैठ के ये सॉल्व नहीं कर सकते हैं?
नहीं, ऐसा कोशिश नहीं हुआ नहीं बोलते, ऐसा कोशिश हुआ, पहले भी काफ़ी बार हो चुका है, बट ऐसा कुछ सच सॉल्यूशन नहीं निकला है, क्योंकि उनका अपना एक यूनियन है, वो अपने मुताबिक चलते हैं और हमारा यूनियन अपने मुताबिक चलते हैं। अगर अगर आगे आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि अगर टेबल पे बैठ के कुछ काम हो सके तो हम ज़रूर करेंगे कुछ, जैसे हमें शांति के लिए और अपने बिजनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए।
तो दूसरा जो है उनका जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल ये बोल रहे थे कि कई जगह पे जो है लेह का जो Taxi Union है, कहीं हर जगह पे नाका लगा हुआ है, तो उनको वहाँ पे जाने नहीं दे रहा। एक चीज़ ऐसा है कि यहाँ की जो लेह का जो जितने भी टैक्सी है वो लोग नहीं रुकते हैं, वो चाहे ज़ांस्कर जाना पड़े या कहीं जाने, हम वो लोग नहीं रुकते हैं, तो इसके बारे में क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, ये उनका सरासर झूठ है, क्योंकि आपको आपको भी पता है, हमें भी पता है, हमारे गाड़ियों को ज़ांस्कर जाने नहीं देते और काफ़ी जगह है जो इन रूट हमें जाने नहीं देते। वैसे ही हमारा भी सिस्टम है कि इन रूट नहीं जा सकते, बाकी आप हाईवे टू हाईवे कहीं भी रोक टोक नहीं है। और ये है कि जो आप चेक पॉइंट की बात कर रहे हैं, वो केवल Taxi Union का नहीं है, ये truck union, <clears throat> tempo union, बस, सभी सभी जो जितने भी ट्रांसपोर्ट है वो सभी का है।
ये जब ये कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कोई गाड़ियों के लिए परमिट इशू करते हैं, तो आपका इस पे क्या कहना है कि जिस तरह से यूनियंस अपने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के थ्रू, जिस तरह आपने बोला कि एन रूट हम नहीं करते, कारगिल टैक्सी लेह एन रूट नहीं जाते हैं और लेह वाले कारगिल, सो ये यूनियन के जो म्यूचुअली जो कंसेंट है उसके वजह से ये सारा इश्यूज का इसलिए नहीं उठ रहा है क्योंकि जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के परमिट के हिसाब से तो कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं। तो आप क्या कहना है, कहना है इसके ऊपर?
नहीं, ये केवल Ladakh में ही नहीं है, ये हर जगह है। इंडिया के बहुत सारे कोने कोने में है। आप मिसाल के तौर पर आप देख चीज़- देख लीजिए, श्रीनगर में का, काफ़ी रूट है जो आ, दूसरे डिस्ट्रिक्ट के लोग यो इवन हम जब जम्मू कश्मीर के थे नेशनल परमिट भी थे हम उस रूट में नहीं जा सकते थे। हिमाचल में है बहुत सारे लोग अ, बहुत सारे रूट जो अ, कुछ अ, जो हिली एरिया है इन्वायरमेंटल फ्रेजाइल है वो वहाँ पर हम नहीं जा सकते हैं। इवन जो अभी रोहतांग पास है वहाँ पर भी लिमिटेड ही गाड़ी जा सकते हैं सभी गाड़ी नहीं जा सकते हैं। तो ऐसा कुछ हमारा एक न्यू सिस्टम नहीं है। ये स- बहुत सारे जैसे नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी है अ, सो, अ, ये गुलमर्ग में है और अ, जो हमारे अ, जो एयरपोर्ट है श्रीनगर में वहाँ पर ये पिकअप करने के लिए हमारी गाड़ियों को अलाउ नहीं करते हम हमें जाने नहीं देते हम जाते भी नहीं है।